अस्सलाम वालेकुम, welcome to tech student guide. मैं हूं आपका टीचर राहील और आज आप देख रहे हैं Guest Posting की क्लास नंबर 16, जिसका टॉपिक है seoquake। seoquake हम सिर्फ और सिर्फ traffic चेक करने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन इसके अलावा हम कुछ और चीज़ों के लिए भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि वेबसाइट की ऑन पेज एसईओ के लिए और वेबसाइट के audit के लिए। अब वैसे ये Guest Posting का टॉपिक नहीं है, ना ही हम यूज़ करते हैं, लेकिन फिर भी हमें थोड़ी सी how now on page SEO की भी होनी चाहिए। तो हम इसमें ये ऑन पेज एसईओ और traffic हम कैसे चेक कर सकते हैं ये देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट, तो हम ये seoquake की आज एक्सटेंशन देखेंगे। सबसे पहले हम एक्सटेंशन ऐड करेंगे, traffic चेक करेंगे, ऑन पेज चेक करेंगे और Website audit करेंगे। सिर्फ यही चार टॉपिक्स हैं। एक्सटेंशन हमने ऐड कर चुकी है इन्वायरमेंट वाले सेटिंग के अंदर seoquake की, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कोई भी वेबसाइट खोल लेंगे जिससे हम टाइम बिजनेस न्यूज़ के ऊपर आमतौर पे रिसर्च करते हैं। तो मैंने टाइम बिजनेस न्यूज़ को ओपन कर लिया। अच्छा, अब हम seoquake को ऑन करेंगे। इसका भी क्या है, एक बार है। अच्छा, अब इसकी हमने अभी सेटिंग नहीं की, हमारे पास ये सर्कल होता है इसका सेटिंग वाला, इसे क्लिक करेंगे और इसमें हमने सिर्फ क्या देखना है, traffic, ठीक है। तो हम क्या चीज़ों को ऑफ कर देंगे। अच्छा, अब यहीं से मैं आपको बताता हूँ कि ये जो हमारे पास डैशबोर्ड खुला है इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले कि हमारे पास पेज कि गूगल इसको क्रॉल करता है या कैश डेट। कैश डेट आप इस तरीके से कह सकते हैं कि गूगल लास्ट टाइम पे इस वेबसाइट पे कब आके डाटा लेके गया। अच्छा, गूगल कैश को आप इस तरीके से कह सकते हैं कि हमारे पास गूगल हर वेबसाइट जिसके ऊपर आर्टिकल वगैरह लगता है उसके ऊपर आता है, देखता है कोई नया डाटा तो नहीं आया। अगर नया डाटा आया तो उसको कॉपी करता है और अपने डेटाबेस में सेव करके ले जाता है। फिर अगर कोई पर्सन उसको गूगल पे सर्च करता है तो वो दिखाता है कि भाई ये नया डाटा आया, ठीक है। तो गूगल कैश उसे कहते हैं। इसके अलावा Google index, Yahoo index, Bing index, whois और सेमरिश रैंक। अच्छा, जिससे मैंने आपको बताया था डी ए बी मतलब मोज बार भी आपको रैंक देता है, इसी तरह सेमरिश भी आपको रैंक देता है। गूगल इंडेक्स, याहू इंडेक्स और बिंग इंडेक्स से मुराद है कि आपका कोई भी चीज़, आपकी जो लिंक्स है वो गूगल की डेटाबेस में है कि नहीं। अब जिस तरीके से मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए बी सी, ठीक है, मैं इसे सर्च कर रहा हूँ ना, तो ये जो चीज़ें मेरे पास ऊपर आ रही हैं, अब ये गूगल में इंडेक्स है, ठीक है। तो आप इसको समझा, आपको समझ आ गई होगी कि इंडेक्स किसे कहते हैं। कि अगर ये हमारे पास, अगर तो वो हमारी वेबसाइट के अंदर किसी ने ये A B C dot not A B C net dot A U के ऊपर ये वाली जो भी चीज़ है ये गूगल के ऊपर इंडेक्स है, इसी वजह से वो यहाँ पे शो हो रही है, ठीक है। मतलब कि गूगल की हिस्ट्री के अंदर ये अवेलेबल है।
अच्छा, दूसरी चीज़ हमारे पास आ जाती है इसी तरह याहू इंडेक्स है कि याहू के अंदर है कि नहीं, और बीइंग इंडेक्स है मतलब कि माइक्रोसॉफ्ट बीइंग के अंदर ये अगर हम सर्च करते हैं तो है कि नहीं। अच्छा, हु इज़ बेसिकली हमारे पास एक वेबसाइट होती है जो आपकी वेबसाइट को देखने के बाद बताती है कि ये वेबसाइट किसकी थी, किसने बाई की, कहाँ से बाई की, तो हम इसे ब्लॉक भी कर देते हैं और हम देख भी सकते हैं, ठीक है, ये वो होता है। अच्छा, सैमरिश traffic मतलब कि हमारे पास traffic क्या है, traffic की वैल्यू क्या है, ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारे पास आम आगे यूज़ होती हैं और हम आमतौर पे ये यूज़ नहीं करते, लेकिन आपको ओवरऑल पता चल गया कि हम ये चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। ओके, अच्छा, इसके अलावा अगर हम seoquake को क्लिक करते हैं, वहाँ पे एक अलहदा से मेन्यू आ रहा था सेटिंग में, यहाँ पे एक अलहदा से मेन्यू आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे ये मुझे बता रहा है गूगल इंडेक्स, मतलब कि गूगल के अंदर टाइम बिजनेस न्यूज़ के एक लाख अट्ठतीस हज़ार लिंक्स अवेलेबल हैं, ठीक है, ये इतने इंडेक्स है। याहू के ऊपर ये इंडेक्स नहीं है। अगर आप याहू पे, याहू के सर्च इंजन में जाके टाइम बिजनेस न्यूज़ सर्च करेंगे तो आपको ये नहीं मिलेगी, ठीक है। इसका मतलब ये है कि गूगल याहू पे ये इंडेक्स नहीं है। बीइंग के अंदर ये इंडेक्स है, बीइंग के अंदर इसके बाईस सौ दस लिंक अवेलेबल हैं, ठीक है, आपको समझ आ गई होगी अब। ओके, अच्छा, इसके अलावा इकतीस अक्टूबर को इसने लास्ट कैश किया, मतलब कि इसके ऊपर अपडेट्स आती रहती है तो गूगल भी इसके ऊपर आता रहता है। इसकी एग्जांपल ऐसे समझ लें कि अगर मैंने एक वेबसाइट बनाई है, मैं उसके ऊपर हर हफ्ते के बाद एक आर्टिकल लगाता हूँ, तो गूगल पहले रोज़ाना आएगा, देखेगा इसमें कोई नया आर्टिकल आया नहीं आया, अगले दिन आएगा नहीं आया नहीं आया, अब वो ना तीन बार आ चुका है। अब वो कहेगा यार मैं अपने रोबोट को क्यों तंग करूँ, वो फिर मुझे मेरी वेबसाइट को दोबारा चेक करने तीन दिन के बाद आएगा, ठीक है। तो वो तीन दिन के बाद आके देखेगा भाई तीन दिन के बाद भी कोई अपडेट नहीं, फिर वो तीन दिन के बाद आएगा फिर कोई अपडेट नहीं, फिर उससे तीन दिन के बाद आएगा ओ हाँ अपडेट आई है। तो अब उसको ना पता चल जाएगा कि ये एक हफ्ते के बाद सिर्फ एक आर्टिकल लगाता है, तो अगली बार वो पूरे एक हफ्ते के बाद आके उसको इंडेक्स करेगा। तो फिर हमें यहाँ पे लिखा आएगा कि गूगल कैश्ड, कि जिस तरह अगर हम बहुत एक हफ्ते में एक बार करते हैं तो हमारे पास ये हो सकता है कि इकतीस को हुआ है तो अगली बार वो कैश कब करेगा, सात सेवन तारीख को, मतलब सात तारीख को वो करेगा कैश। तो ये चीज़ होती है। जिस तरह अब हमारे पास एक नवंबर हो चुकी है, लेकिन गूगल, गूगल ने इसको लास्ट कब चेक किया था, पिछले दिन, ठीक है। तो ये हो सकता है कि एक दिन के बाद आर्टिकल लगाता हो तो अभी तक इसने कैश नहीं किया। लेकिन अगर आप फोर्ब्स के ऊपर जाएंगे, फोर्ब्स को चेक करेंगे तो वो हर रोज़ हर दस सेकंड बाद वो कर रहा होगा, क्योंकि फोर्ब्स के ऊपर आर्टिकल ही बहुत पब्लिश होते हैं, ठीक है। आपको ये चीज़ समझ आ चुकी होगी। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास बेसिकली यहाँ पे होता है पेज इन्फो। पेज इन्फो में जाके हम ना कुछ चीज़ें हैं कि इसका टाइटल क्या है, मेटा डिस्क्रिप्शन क्या है, अच्छा कीवर्ड डेंसिटी, ये ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारे पास ऑन पेज एसईओ के अंदर आती है। मेरे ख्याल से ये आपके रेलिवेंट नहीं है तो इस वजह से हम इसको यहीं पे क्लोज करते हैं। ओके, ठीक है, बैक टू टॉपिक। तो हमने आज इसमें देखा कि कि traffic कैसे वर्क करती है हमारे पास। अच्छा ये भी है, एक होती है हमारे पास मंथली traffic और एक होती है ओरिजिनल traffic. हमारे पास कभी भी जो traffic है वो ओरिजिनल नहीं बताता। हमारे पास जो ओरिजिनल traffic आती है वो गूगल एनालिटिक्स बता सकता है और कोई नहीं बता सकता कि एग्जैक्ट कितने लोग आए, कितनी देर तक रुके और चले गए, ये गूगल एनालिटिक्स बताता है। ठीक है, इसके अलावा सेमरिश, मोजबार, ए एच रेफ, सिमिलर वेब, ये सारे एस्टीमेशन बताते हैं, एक अंदाज़ा, एक तुक्का लगाते हैं कि मेरे ख्याल में इतनी होगी। ठीक है, तो जो हमारे पास traffic आ रही होती है वो एस्टीमेशन होती है। और आप देखेंगे भी कि फ्यूचर के अंदर अगर हम ए एच रेफ से देख रहे हैं तो वो डिफरेंट बता रहा होगा, similar different, similar web different बता रहा होगा और मोजबार हमें डिफरेंट बता रहा होगा। तो इस टाइप से आपको डिफरेंट मिलेगा। Organic versus paid traffic, organic traffic उसे कहते हैं जो कि खुद ब खुद आए। ठीक है, आपने कोई प्रमोशन नहीं की, कोई ऐड नहीं लगाई, खुद ब खुद traffic आ रही है। जिस तरीके से मैंने चैनल के ऊपर मैं कोई ऐड नहीं लगा रहा। ठीक है, और Paid traffic क्या होगी, अगर मैं अपनी वेबसाइट, अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर एडवर्टाइजमेंट कर दूँ, पैसे दूँ कि गूगल चाहो लोगों को दिखाओ, ठीक है, तो वो Paid traffic होगी। एडिंग एक्सटेंशन और टिप्स एंड ट्रिक्स आपने देख ली है। होप सो आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.